हे गाइस तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप iQOO Z7s में ऐप्स को लॉक कैसे कर सकते हैं। गाइस app lock की मदद से आप किसी भी ऐप को लॉक कर पाएंगे एंड गाइस आपकी परमिशन के बिना उस ऐप को कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा। तो आज इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस सबसे पहले आपको फ़ोन की सेटिंग्स में चले जाना है। फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद गाइस आप नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर प्राइवेसी का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइस नीचे आएंगे तो आपको एक ऑप्शन दिखेगा यहाँ पर ऐप इनक्रिप्शन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। गाइस फर्स्ट टाइम आप जब सेटअप करेंगे तो यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट करने के लिए बोलेगा ये, तो यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट कर लेना है। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, तो यहाँ पर मैं अपना पासवर्ड डाल लूँगा या फिर फिंगरप्रिंट दे दूँगा, तो जल्दी से मैं फिंगरप्रिंट दे देता हूँ। अब गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा आपको। तो सबसे ऊपर है app lock टाइम, इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखेंगे, after the screen is locked and second है when the screen is locked और app is closed and third है one minute after screen is locked और ऐप इज़ क्लोज्ड। तो गाइस आपको सेकंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर when the screen is locked और ऐप इज़ क्लोज्ड, ताकि जब भी आप ऐप को क्लोज करते हैं तो ये दोबारा से आपको पासवर्ड मांगेगा। तो गाइस जितनी बार भी आप ऐप को ओपन करेंगे तो उतनी बार ये पासवर्ड मांगेगा। तो सेकंड वाले ऑप्शन को आपको चूज़ कर लेना है। इसके बाद गाइस नीचे आपको सारी ऐप्स यहाँ पर शो हो जाएंगी, जिन ऐप को भी आप लॉक करना चाहते हैं सिंपली उनको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। तो मैं जल्दी से ऐप आपको सेलेक्ट करके दिखा देता हूँ, कुछ ऐप मैंने ऑलरेडी की हुई है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर प्ले स्टोर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब गाइज ये app lock हो चुकी है, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे ही गाइज मैं प्ले स्टोर को ओपन कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये लॉक हो चुकी है। अब गाइज इस ऐप को ओपन करने के लिए या तो मुझे पासवर्ड देना पड़ेगा या फिंगरप्रिंट देना पड़ेगा, तो मैं अपना फिंगरप्रिंट यहाँ पर दे देता हूँ। एंड गाइज आप देख सकते हैं ये ऐप ओपन हो चुकी है। तो इस तरह से गाइज आप iQOO Z7s में ऐप को लॉक कर सकते हैं। I hope guys आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना और अगर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर देना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep smiling.
Please subscribe to my YouTube channel. Whatever.